जै हिंद साथियो आज की इस वीडियो हम बात करेंगे ITBP यानि इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस फोर्च की तरफ से आप सभी के लिए कॉंस्टेबल जीडी के पदों पर रेली भरती आ चुकी है फ्रेंड्स यह आपकी ओपन रेली भरती रहने बाली है फ्रेंड्स आज की इस वीडियो हम बात करेंगे कि आप सभी को इस भरती के लिए कैसे एपलाई करना होगा कैसे आपको इसका ओफलाइन फोरम फ्लप करना होगा तो आज की वीडियो में आपको A to Z जानकारी देने बाला हूँ साथी फ्रेंड्स यदि आपने इस भरती के अभी क्वालिपकेशन को चेक नहीं किया है तो मैंने आपको लिंक के वीडियो के कमेंट बॉक्स में प्रोबाइड करा दिया है आप सभी वहाँ से इस भरती के बारे में डेटेल में क्वालिपकेशन चेक आउट कर पाएंगे टोटल फ्रेंड्स आपकी 620 पदों पर इस भरती का नौट पेशन जारी किया गा है और केवल हाई स्कूल पास केंड़ेट इस भरती में आविदान कर सकते हैं तो लिंक आपको वीडियो को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा जहां से आप सभी इस भरती के बारे में डेटेल में जानकरी चेक आउट कर पाएंगे अभी चलिए हम जान लेते हैं कि आप सभी को इस भरती के लिए ओफलाइन फॉरम को कैसे प्लग करना होगा देखिए फ्रेंट्स यहां से आप अपने जिस भी स्टेट के लिए एपलाई करना चाहते हैं उस स्टेट के आप सभी को इस पर पीडियाइप देखने को मिल जाएंगे यहां से आप पीडियाप डाउनलोड करने के बाद आप सभी को फॉरम को एपलाई करना होगा देखिए फ्रेंड जैसे आप सब इस भरती का ओफलाइन फोरम पीडियाइप डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको एंपर टोटल पांच पेज का आपका पीडियाइप देखने को मिल जाएगा यह आपका पांच पेज का अलग-अलग आपका पीडियाइप रहने बला है आप सब इस भी आप पर रॉल लंबर नहीं फलब करना है यह आपका ओफिस यूज के लिए रहने बला है सबसे पहले आप सब इस भी आपने नाम फलब करेंगे आपको कुछ चीजों का याद रखना है नाम को अपने एक बलेक लेटर यानि कैबिटल लेटर में फलब करेंगे साथ ही आपको एक कॉलम में अपने आपने नाम का एक ही वर्ड आपको लिखना होगा देखिए यहांपर मैंने टाइपिंग की थी यहांपर पीची से तो अच्छी तरीके से टाइपिंग नहीं हो पाई क्योंकि एक एक वर्ड में यहांपर नहीं आपाया यह कॉलम में लिखना होगा इसके बाद आप सब इपने अपर फादनने मेंशन करेंगे इसके बाद फ्रेंट्स आपको अपनी एज को कैलकुलेट करना है 1823 से कि आपकी जो एज है वो कितने एर, कितने मन्त और कितने दिन की हो रही है और कैलकुलेट करने के बाद आप सब भी यहांपर लिख देंगे इसके बाद आप सब भी को अपना जो भी आपका जेंडर है, जेंडर के ज़स सामने आप सब भी राइट टिक का चिंडर लगा दिंगे इसके बाद आपको एज्जुकेशन, क्वालिपकेशन के बारे में जानकारी देनी होगी देखे एग्जामनेशन पास में सबसे पहले आपको टेंथ लिख देना है इसके बाद नेम आप स्कूल या बोर्ड या या यूनिवर्सी इंस्टूट में आप सब भी ने आपने टेंथ में कौन-कौनची सब्जक्ट पड़ी है तो इतना या पर स्पेस नहीं है बस आपको क्या करना है यहाँ पर लिख देना है औल सब्जक्ट है और इसके बाद आप सभी को अपने या पर परसेंटेज के बारे में जानकारी दे देनी होगी इसके बाद फ्रेंट्स आपको अपने या पर यह दिए आपने 12th क्लास पास आउट कर लिए तो सेम आप अपने या पर 12th के बारे में जानकारी दे देंगे वन्ना आपकी केवल हाई स्कूल पास भरती रहने बाले केवल आप हाई स्कूल की जानकारी प्लब कर देते हैं तो आपको कोई भी प्रोग्लम नहीं रहने बाली है इसके बाद आ जाते हैं पास नमर उप्सन में जो केवल रहने बाला है NCC Certipate के लिए NCC Certipate यदि आपके पास है यदि आप NCC Certipate होलडर है तो आपके पास जो भी Certipate है यह है BSC है उसके जस्ट नीचे राटिक का चिन लगा देंगे यदि आपके पास NCC का Certipate नहीं है तो आप सभी इसको रिखते छोड़ देंगे इसके बाद आप जिस भी Category से अपने फोरम को एपलाई कर रहे है तो आप सभी को इसके जस्ट नीचे आप सभी को यहाँ पर राटिक का चिन लगा देना होगा इसके बाद फ्रेंट्स आपको अपने अपर धर्म के बारे में जानकारी देनी होगी देखे फ्रेंट्स आपका जोबी धर्म है आप सभी अपने धर्म के जस्ट नीचे आप सभी राटिक का चनल लगा दिंगे देखे फ्रेंट्स यहदी आप यहाँ पर बलॉंग करते हो देखे यहाँ पर SCI, STCategory से यहाँ आप यहाँ पर STCategory से बलॉंग करते हो यहाँ पर आपको इस प्रकार column बना लेना और एक side में आपको लिख देना EWS और एक side में लिख देना ST यहाँ आप EWS ST category से apply करें तो उनके नीचे राट टिक का चिन लगा देंगे इसके बाद friends यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा यहाँ पर आपको जानकारी देनी होगे अपने permanent home address के बारे में लिखे सबसे पहले आपको क्या करना है आपको अपने गाउं का नाम यहाँ पर mention करना है इसके बाद आप सभी का post office क्या है यह नहीं कि आपका डांकर क्या है आप सभी अपने डांकर का नाम यहाँ पर mention करेंगे इसके बाद आपका तैसील क्या है नहीं आपका sub district क्या है उसके बारे में जानकारी देंगे police station क्या है उसके बारे में जानकारी देंगे district के बारे में जानकारी देंगे आपका district क्या है state क्या है और आप सभी अपने अपर print code के बारे में जानकारी दे देंगे आसा करूंगा कि आपको address लिखने में तो कोई दिक्कत नहीं आईगी इसके बाद फ्रिंट्स आपको अपना जो आपने यहाँ पर यह दे आपके permanent address और present postor और नी पयर से वही mobile number या आप अलग mobile number भी यहाँ पर दे सकते है इसके बाद आपको इंपर फिजिकल स्टेंडेर में देए कि फ्रेंड्स यहां पर जो आपकी हाइट मांगी गई है वो आपकी मिनिमम हाइट 165 सेंटिमीटर रहनी चाहिए पिकिन जो भी आपकी हाइट है आप सभी अपनी हाइट के बारे में यहां पर जानकरी देंगे और एक्सपेंडिट के साथ और एक्सपेंडिट के साथ एक्सपेंडिट का मतलब होता है यहां पर आपको यहां पर आपको बिना फुलाब के और यहां पर आपको फुलाब के साथ अपनी चैस्ट के बारे में जानकरी देनी होगी इसके बाद आपका वेट कितना है आप सभी employed हो यदि आप present में ITPP में काम कर रहे हो तो आप सभी यहाँ पर उसके बारे में जानकारी दे देंगे यदि काम कर रहे हो तो वरना आप सभी इसको रिखते छोड़ देंगे इसके बाद देखे पर 13 नमबर option में आपको क्या करना है सभी पर आपको देखे आप से यहाँ पर ज नहीं हो गए हो इस अभी पर आपको क्या करना है नो पर ही राट टेक चिन लगा देना हुगा यदि क्योंकि इन पर रियस पर राट टेक चिन लगाते हो तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है इसके बाद आपको यहाँ पर जानकारी देनी हो कि अपने आइडेंटिफिकेशन मा लगा देना है तो आपको फोटो कोपी करा के बेज रहा है तो आप सबसे पहले लिखिएंगे आपको कहीं नहीं है लेकिन आपको लिख दिना है कि अपर कोन कुछ दाउक पास हैं उनके बारे में आप सभी जानकाली दे दिंगे इसके बाद घरता को एक बनवा लेगा क्योंकि आप पड़ी कुछ वाला न बनवाके करेक्टर certificate ठीक है यहां पर आपको सौट में लिख देना यह दिया आपको space कम देखने को मिले तो आप यहां पर सौट में लिख देंगे इसके बाद प्रेंट चाजार यादि आप और कोई भी कोई document रख रहें तो उसके बारे में जानकारी दे देंगे इसके बाद इसके बाद आज की यहां पर डेट डाल देंगे आप सभी को अपने पर फुल नेम आप सभी को मेंशन कर देना होगा इसके बाद आप no objection certificate candidate already government service must submitted the application through proper channel with the following certificate देखे यह जो आपका रहने वाला है यह जो आपका यह आप सभी फ्रैसर के इंडिए नहीं रहने वाला है यह उन्हीं के लिए है जो एक्सर्विस में है यह उनके लिए रहने वाला है यह आपको यह दिया बिल्कुल फ्रैसर है तो यह आपको फ इसके बाद आप सभी को क्या करना है आप सभी को अपने अपर नाम आप सभी को mention करना है आपको याद अखना है जो भी जानकारी दे रहे हो आपको capital letter में ही देनी होगी इसके बाद आप सभी का इंपर father name क्या है आप सभी इपने father name के बारे में जानकारी देंगे इसके आपका पोश्ट ओपिस क्या है आप सभी अपने आपर पोश्ट ओपिस का नाम आप सभी यहां पर मेंशन करेंगे इसके बाद आपका तैसील क्या है तैसील का मतलब होता है friends sub district master यह तो आपको पता ही चल चुका ऊगा इसके बाद आपका फुल्स station यह आपका ठाना कहाँ पर है उसके बारे मिधिन धे अ इन्य जिले के बारे में आप सभी यहां पर जान करी दिंगे इसके बाद आप सभी को अपने state का नाम और यहां पर आप सभी को अपने area के बारे में आप सब भी यहां पर जानकारी दे देंगे देखिए यहां पर आप से जानकारी पूछे यह नि जो आप भी आपने यहां पर जानकारी दी है यहां पर अपने एड्रस के बारे में जानकारी दी है उस डिस्टिक में क्या आप यह पर पर्मानेंटली रह रह रहे ह पर हो तो आपको यहां पर लिख देना है यहां पर पर्मनेंटली बेसिस पर रह रहे हो तो आपको यहां पर यहां पर यहां लिख देना होगा यहां पर signature करेंगे अपना नाम लिखेंगे इसके बाद देखını ये जो आपको रहने बाला है इसके बाद आपको फ्लप नहीं करना ये भी आपका office के लिए रहने बाला है बस आपको क्या करना है अपना नीचे के तरफ फिर से आजाना है और जो आपके यह पर registration की slip है देखे यह जो आपकी registration की slip है यह आपकी के लिए copy है यह आपको बिलकुल भी फ्लप नहीं करनी है यह आपकी देखे जो यह आपकी है यह आपको फ्लप नहीं करनी है यह office की copy के लिए रहने बाली है बस आपको क्या करना है यह आपको candidate date copy यह आपको fluff करनी होगी आपको यह देखना हा है यहां पर आपके देखिए आपको एन पर अपना registration number, date of registration, date of यह आपको तीन जो आपके फस्ट kolom है यह आपको फलप नहीं करने हैं आपको इसमें यहां से start करना हैं यहां पर आप सभी को अपना नाम आप सभी को mention करना है इसके बाद आप सभी को अपने पर फादन नेम आप सभी को mention करना हुगा इसके बाद जो भी आपका gender है उसके उपर right tick action लगा देंगे इसके बाद आपके इस category से अपने forum को apply कर रहे हैं अपनी category के बारे में जानकारी देंगे पस आपको इतना ही इसको फिलाप करना है इस प्रकार आपका जो ITBP का आपका जो complete है जो फॉरम है वो आपका फिलाप हो जाएगा अभी देखे फ्रेंट्स मैं आपको इसकी एक नट में डॉक्यमेंट के बारे में भी जानकारी देना चाहँगो कि आपको इस फॉरम को फिलाप करने के लिए कौन-कौन से आपके required डॉक्यमेंट है देखे फ्रेंट्स आप सभी को क्या करना है आप सभी को अपनी 10th की मार्चिट की फोटो कॉपी करवाले नहीं है जाती की निवास की और इसके अलाबा चरत्रिकी अपको इसके अलाबा आपको चार पासपूर्ट सायज फोटो आप सभी को इनके और डॉक्यमेंट और आप सबी को इनकी दो-दो फोटो कपी भी करा कि अपनी साथ ले कर जानी होगी अभी देखे फ्रेंट्स मैं आप सबी को बतना चाहूँ को इसके अलाबा क्या करना है आप सबी को बस इनको ले करी जाना है इसमें आपको कोई भी लिफापे कि आप सकता नहीं रहने वाली यह आप का फॉरम भर चुका है अभी आपको यह काम और करना है आपको क्या करना होगा देखे आपको ओनलाइन रजिस्टेशन और करना है अभी आपको ओनलाइन रजिस्टेशन कैसे करना होगा आप सबसे पहले ओफलाइन फॉरम को फिलाप करने क्योंकि यह आपको फिलाप करने क आपको बता दूगा कि आपको ओनलाइन जो रजिस्टेशन है वो किस तरीके से करना होगा तो यदि आप आप के लिए अच्छी बढ़ती अच्छी अपर्चुनुटी आप सभी के लिए तो आप चैनल को जरूर सस्क्राइब करना है यह जैसे आपकी नेश्ट वीडियो आए अच्छी है टूरarnercież प्लेह पॉपल्गा है स सलिए करना हो आपके लिएसे करना है अच्छी आपकी आपकी करना होगा पहा क्या जा आपकी करना है तो यह ज़से करना हो जा Quandने मैं सक्ता चैनल को एकर बिएस्जची आपका